उत्तर प्रदेश में जल्द ही लिफ्ट एक्ट लागू हो सकता है। इसके बाद जिम्मेदारी और जवाबदेही तय की जाएगी और जिस तरह की दुर्घटनाएं हो रही हैं उसमें एक जवाबदेही तय होगी। हमारे साथ बात करने के लिए अपर मुख्य सचिव ऊर्जा महेश कुमार गुप्ता जी हैं। आ, सर, ये जो आ, ड्राफ्ट तैयार हो रहा है अभी आ, अगर आ, माने हम तो क्या इसमें प्रावधान है, क्या कुछ तय किया गया है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में अभी आज की तिथि में लिफ्ट एक्ट के नाम से कोई चीज़ नहीं है, जबकि कई प्रांतों में ये एक्ट लागू है। इस दिशा में हम लोगों ने एक ड्राफ्ट तैयार किया है और इंटर डिपार्टमेंटल कंसल्टेशंस शुरू कर दिए हैं। तो जैसे जैसे जो भी फीडबैक लोगों के आएंगे स्टेक होल्डर कंसल्टेशन से, उसमें जो भी और इम्पोर्टेंट चीज़ें आएंगी उसको हम कैसे एन्यूमरेट करेंगे, उसको भी व्यवस्था कैसे करेंगे, उसको भी विचार किया जाएगा। अभी फ़िलहाल जो मोटा मोटा खाका एक बनाया गया है, ब्रॉडली हमने दो तरह के प्रिजम्पशंस इसमें रखे हैं। पहली बात, एक वो लिफ्ट और एस्केलेटर्स हैं जो लोगों के घरों के अंदर लगते हैं, निजी घरों में, और एक वो होते हैं जो सार्वजनिक स्थानों पर लगते हैं, जिनको आप पब्लिक प्रेमाइस कह सकते हैं। वो सरकारी भी हो सकते हैं, गैर सरकारी भी हो सकते हैं। प्रॉब्लम एरिया जो है, जो निजी आवासों में लोग लगवाते हैं उस पर कम है, जो पब्लिक प्लेसेस पे लिफ्ट या एस्केलेटर्स लगे हैं उनके इश्यूज ज़्यादा सामने आते हैं। मिसहैपनिंग्स अगर होती भी हैं तो वहीं पर ज़्यादा होती हैं, घरों के अंदर उतनी नहीं आती हैं। इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो रजिस्ट्रेशन इसमें मैंडेटरी किया गया है सभी के लिए। रजिस्ट्रेशन के बाद जब वो इरेक्शन कर लेगा तो इरेक्शन के समय भी उसको बताना होगा कि हमने लिफ्ट लगा ली है। जिस समय वो लिफ्ट लगा लेगा उस पर दो तीन चीज़ें उसको कमिटमेंट देना होगा कि जो कुछ भी बनाया गया है या लगाया गया है वो जितने भी स्टैंडर्ड कोड्स हैं उनका अनुपालन सुनिश्चित किया गया है, चाहे वो बीआईएस की बात हो, चाहे बिल्डिंग कोड की बात हो, चाहे कोई भी इस तरह से डिसेबिलिटी के एक्ट की बात होती है, इन सभी चीज़ों को हम लोगों ने इनकॉर्पोरेट किया है। इसके अलावा जो इसमें मेंटेनेंस की जिम्मेदारी है वो भी इसमें फिक्स की गई है कि मेंटेनेंस भी कराना मैंडेटरी होगा।
बिल्कुल सर, मेंटेनेंस पर आती हूँ। जैसे लिफ्ट बनता है या बिल्डर्स बना करके बिल्डिंग्स जो एनसीआर में बहुत ज़्यादा है वो देते हैं, उसके बाद मेंटेनेंस की जिम्मेदारी तो सर रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन की होती है। तो क्या ये जो ड्राफ्ट बन रहा है इसमें आरडब्ल्यूए की भी कोई जिम्मेदारी, जवाबदेही तय की गई है?
जी हाँ, बिल्कुल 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 होगी। जितने भी, चाहे वो पब्लिक प्रीमाइसेस के एक कोई इंडिविजुअल भी ओनर हो सकता है, कोई फर्म भी हो सकती है, कोई बॉडी कॉरपोरेट भी हो सकती है, कोई सोसाइटी भी हो सकती है, कोई एसोसिएशन जिसको आप आरडब्ल्यूए कह रहे हैं वो भी हो सकती है। तो इस टाइप के जितने भी संघ हैं उनकी जिम्मेदारियां होंगी और उनको मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होगा। जिन लोग जो एएमसी करेंगे या जो मैन्युफैक्चरर्स होंगे उनके ऊपर भी जिम्मेदारी दी गई है कि वो क्वालिटी मेंटेनेंस करें, प्रॉम्प्ट रिप्लाई रिस्पॉन्स करें चीज़ों को, क्वालिटी मशीन्स की सप्लाई करें, जो भी मशीन्स हों उसके स्पेयर्स अवेलेबल हों ताकि टाइमली उनका रिपेयर भी हो सके। और इसमें यह भी हम लोगों ने व्यवस्था रखी है कि कहीं अगर जो पब्लिक प्लेस की लिफ्ट्स लगी हैं वहाँ पर ऑपरेटर मैंडेटरीली रखा जाए, ताकि अगर कोई फंस जाता है, कल को कोई बात हो जाती है तो उसका तुरंत निदान हो सके और जो ऑपरेटर रखा जाए उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग भी होनी अनिवार्य है।
सर बिल्कुल, अभी जैसे ये निर्देश वैसे भी हैं कि मेंटेनेंस होगी, लेकिन अगर इसको मैंडेटरी बनाया गया है और उसके बाद नहीं होती है मेंटेनेंस और कोई दुर्घटना होती है तो क्या आ, सजा का प्रावधान है, जेल या जुर्माने का? अगर है तो कितने साल की सजा सर?
अभी इसमें जो ड्राफ्ट रखा गया था उसमें हम लोगों ने इसमें एक लाख रुपए तक का जुर्माना की बात इसमें सोची गई है और इम्प्रिजनमेंट की बात भी सोची गई थी, लेकिन आज के युग में ये चूँकि एक सिविल नेचर का जुरिस्डिक्शन बनता है तो उसमें डिक्रिमिनलाइजेशन को हम थोड़ा सा अवॉइड करना चाहेंगे, लेकिन हाँ एक हैवी पेनाल्टी की बात इसमें जरूर सोची गई है।
जो आ, सर अगर ऐसी कोई दुर्घटना होती है तो आ, जुर्माना होगा या नहीं, आप ये आ, कह रहे हैं?
जुर्माना तो ओनर पर होगा, लेकिन अगर कोई कैजुअलिटी होती है, किसी की डेथ होती है, कोई इंजर्ड होता है, चाहे वो ह्यूमन लाइफ हो चाहे एनिमल लाइफ हो, उन सबको कंपनसेशन देने की व्यवस्था भी इसमें कराई जा रही है और ये जिम्मेदारी होगी ओनर की कि वो इसको इंश्योर कराए कि पेमेंट हो जाए।
थर्ड पार्टी इंश्योरेंस किसके लिए मैंडेटरी ये किया जाएगा?
वो ओनर की चॉइस है इंश्योरेंस कराए या ना कराए, क्योंकि जब पेमेंट की लाइबिलिटी आएगी तो मेरे ख्याल से उसको कहीं ना कहीं से तो फंड चाहिए होगा, इंश्योरेंस कराना उसके लिए हितकर होगा, यही कहा जाएगा इसमें।
सर तो अभी क्या कह सकते हैं कि ये ड्राफ्ट किस स्टेज में है, क्योंकि कैबिनेट में जैसा कि पता चल रहा है कि आने वाला है, तो अभी किस स्टेज में है और इसमें जो इम्प्रिजनमेंट की बात है क्या वो इसमें आ, अभी नहीं है या इसमें ऐड हो सकता है, क्या किस, किस स्थिति में है
अभी अभी तो अभी तो सोचा गया था कि इसमें इम्प्रिजनमेंट की बात रखी जाए, लेकिन ऐसा कुछ मत व्यक्त किया गया है कुछ लोगों के द्वारा कि इम्प्रिजनमेंट की व्यवस्था इसमें न रखी जाए क्योंकि बहुत हार्श हो जाएगा ये। लेकिन एक तरफ से पब्लिक सेफ्टी की बात भी आती है, ह्यूमन लाइफ भी इन्वॉल्व है, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक निर्णय जैसा भी होगा समय के साथ स्टेक होल्डर कंसल्टेशन से इस बारे में हम लोग तय करेंगे।
सर इसमें जो लोग हैं उनकी भी राय और सुझाव लिए जाएंगे क्या, जो एनसीआर में बड़ी संख्या में ऐसी बिल्डिंग्स हैं जिसमें लोग रहते
नहीं, इसको हम पब्लिक डोमेन में भी डालेंगे और जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, एएमसी करने वाले लोग हैं, उनसे भी हम इसमें कंसल्ट कर रहे हैं। उनसे एक राउंड मीटिंग मेरी हो भी चुकी है। और इसमें सबसे अहम चीज़ ये है कि जो लिफ्ट्स जिसमें ऑटो रेस्क्यू डिवाइस की बात हम करते हैं आज के डेट में, वो मैंडेटरी की गई है कि वो ज़रूर लगी होनी चाहिए हर हालत में। और इसमें एक चीज़ और है जो अभी आप मिस कर रहे हैं कि ऑलरेडी जो लिफ्ट्स या एस्केलेटर्स लगे हुए हैं उनको भी इस डोमेन में लाया जाएगा, लेकिन उनको एक पीरियड दिया जाएगा कि शुरुआत में वो छः महीने के अंदर अपने आप को रजिस्टर कराएं और उनके पास डेढ़ साल का समय होगा कि उस डेढ़ साल में वो जो खामियां रह गई हैं इस एक्ट के हिसाब से उसको भी वो उसी हिसाब से करेक्ट कर लें, दुरुस्त कर लें, ताकि इस एक्ट के कंप्लायंस में वो समरूप रहें सबके बराबर।
हैं? सर तो क्या उम्मीद की जा रही है ये कब तक फाइनल हो जाएगा ड्राफ्ट, जिसके बाद कैबिनेट में जा सकता
पूरी कोशिश है कि जो भी प्रोसीजरल जो भी समय लगेगा इसमें लगेगा, लेकिन अदरवाइज ड्राफ्ट के रूप में अगर हम कहें तो 15-20 दिन के अंदर इसको हम फाइनल कर ले जाएंगे।
तो 15-20 दिन के अंदर ये ड्राफ्ट लगभग फाइनल हो जाएगा, लेकिन पब्लिक से भी इसमें सजेशंस लिए जाएंगे और ख़ासतौर पर जो और स्टेक होल्डर्स हैं उनसे भी बात हो रही है, क्योंकि ये एक ऐसी बात है जिसमें जिम्मेदारी और जवाबदेही तय होनी चाहिए। बहुत सारे लोगों से जुड़ा हुआ मामला है, तमाम ऐसी दुर्घटनाएं हुई हैं हाल के समय में, हाल के दिनों में, जिसको देखते हुए ये ज़रूरी हो गया है। लेकिन अब इतना तय है कि आने वाले समय में उत्तर प्रदेश में लिफ्ट एक्ट लागू हो जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट रोहित मिश्रा के साथ शिल्पी सेन, लखनऊ।